सच साहस सरुकार क्या है लेमन ग्रास के अवसद्धिये गुर्ट कॉलेस्ट्रॉल नियांत्रित करने में मददगार पाचन के लिए कितना है लावकारी कैंसर सेल्स को करता है खत्म लेमन ग्रास लेमन ग्रास एक अवसद्धिये पौधा है जो खास कर दक्षिड पूर्वी एशिया में पाया जाता है ये घास जैसा ही दिखता है बस इसके लंबाई आम घास से ज्यादा होती है इसके साथ ही इसकी महक नीम्बू जैसे होती है लोग इसको ज़्यादा तर चाय में अद्रक की तरह इस्तिमाल करते हैं इसके अलामा दवा की तरह लेमन ग्रास ओयल का उपयोग भी सालों से किया जाता आ रहा है जानकारी के मुताबिक इसमें लगभग 75% सी ट्रॉल पाया जाता है जिसकी वज़ा से इसकी खुश्बू नीम्बू की जैसे होती है अकसर लेमन ग्रास ओयल का इस्तिमाल सौंदर उत्पाद और पेपदार्थों में किया जाता है लेमन ग्रास की बात करें तो सिर से लेकर पैर तक कई बीमारियों से निजात दिलाने में फायदेमंद साबित हो सकती है लेमन ग्रास में कई अउसधिये गुड होते हैं जिसकी वज़ा से कई आयरुवेदिक उप्चार के लिए इसका इस्तिमाल किया जाता है National Center for Biotechnology Information की वैप साइट पर प्रकासित रिसर्च के मोताबिक इसमें बैक्टेरिया से बचाओ के लिए एंटी वैक्टेरियल सूजन को दूर करने के लिए एंटी इंफलिमेटरी और फंगस से राहत दिलाने के लिए एंटी फंगर गुर मौजूद होते हैं इसके साथ ही कॉलेस्टरॉल को नियंतृत रखने में लेमन्ग्रास एहम भूमिका निभा सकती है एक बैग्यानिक सोध के अनुसार लेमन्ग्रास के अर्क में हाईपो कॉलेस्टरोलेमिक प्रभाव मौजूद होता है जो कॉलेस्ट्रॉल के एस्तर को नियंत्रित करने में मददगार हो सकता है लेमनग्रास के सेवन से अपच, ग्यास्टिक के समस्या और पेट से जुड़ी तमाम परिसानियों से आपको राहत मिल सकती है साथ ही पेट की अंदुरोनी दिवारों को भी लेमनग्रास सुरक्षा प्रदान कर सकता है इसके साथ ही पाचन को दूरुस रखने में भी लेमनग्रास से मदद मिल सकती है अगर आप पाचन सम्मंधी परिस्तानियों से जूज रहे हैं तो आप लेमन ग्रास टी का सेवन कर सकते हैं इसके बाद जो फाइदा हम आपको बताएंगे वो आपकी सेहत के लिए बहुत ही ज्यादा फाइदे मंद साबित हो सकता है कहा जाता है कि किड्नी को स्वस्थ रखने के लिए भी लेमन ग्रास के कई फाइदे हैं दरसल लेमन ग्रास में हाइडरो क्लोरो थियाजाइड गुड़ होता है इसका सेवन करने से बार-बार पेशाब जाने की जरूरत महसूस हो सकती है आपको बता दें कि इससे शरीर में मौजूद विसाक्त परदात पेशाब के जरिये बाहर निकल जाते हैं जिससे आपकी किड्नी स्वस्त रहती है इसके अलावा पत्री होने पर भी आप इसका सेमन कर सकते हैं वही अगर आप कैंसर से पीडित हैं तो लेमन ग्रास का अस्तिमाल कर सकते हैं लेमन ग्रास और लेमन ग्रास की ओयल में एंटी कैंसर गुड़ भी मौजूद होते हैं जो कैंसर सेल्स को खत्म कर सकते हैं और कैंसर के खत्रे को कम करते हैं इसके अलामा कैंसर सेल्स को खटम करने के लिए आप लेमन ग्रास की चाई बनाकर पी सकते हैं हलाकि कैंसर एक लायलास बिमारी है जिसका सटीक लाज अभी तक नही zwr खोजा गया है आप कैंसर की समस्या में लेमन ग्रास का स्तेमाल करने से पहले डॉक्टर की सलाव जरूर ले इसके साथ ही अगर आप किसी गंभीर बिमारी से परेशान है तो अपने डॉक्टर की सलाव लेना आपके लिए बेहद जरूरी है हमारे स्कास रिपोर्च में बस इतना ही ऐसे खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रही है प्राइम टीवी आप देख रहें